देश्खबर 24 में अस्वक्त रीवा से बड़ी खबर आ रही है जहां रीवा शहर में दिन रहाडे लूट का संसिनी खेज मामला प्रकाश में आया है लूट की अगटना एक धावस अंचालक के साथ हुई है जिसने घर से धावा जाते समय अग्याद बदमाशों द्वारा वर्नाकार सहित कार में रखे साथ हजार रुपए की नगदी लूटने का आरोप लगाया है घटना शहर के समान थाना छेतर की बताई जा रही है जहां आधा दर्जल से अधिक अग्याद बदमाशों ने दिन दहारे धावस अंचालक के साथ हाता बाई करते हुए लाखों की इम्ती वर्नाकार लूट कर फरार हो गया है शहर के भीतर दिन दहारे हुई लूट के इस घटना के बाद पीडित युवक ने समान थाना पहुच कर मामले की लिकत शिकार दर्ज कराई है पीडित पंकच पटेल निवासी समान नाका ने घटना के समबन में जानकारी देते हुए बताया कि वह युणिवर्सिटी बाई पास पर मा की रसोई नाम से धावा संचालित करता है रोजाना की तरह सुबह जब अपनी वर्ना कार लेकर घट से धावा जारा था तभी समान छेत्र में हिस्थित हनुमान बाटिका मेरेज गार्डेन के सामने बाईक से आये बदमाशों ने उसका रास्ता रोक लिया और कार के रुखते ही बदमाश उस पर तूट पड़े पिड़ित का आरोप है कि बदमाशों ने उससे कार से नीचे उतार कर उसकी कार छिनली और मौके से भाग खड़े हुए घटना के दौरान एक बुलेट बाईक से भाग रहे आरोपियों का पीछा करने पर आरोपी बाईक को छोड़ कर मौके से भाग खड़े हुए वही आरोपी उसकी कार साहित उसमें रखे साथ हजार की नगदी सहित जरूरी दस्ता वईज ले गए है पिड़ित ने फिलहाल मामने की शिकायत समान ठाने में पहुचका दर्ज करा दी है जिसकी पुलिस द्वारा तस्दीग की जा रही है मेरी गाड़ी क्रमांग केंपी 17cc 9555 मैं अपने घर से टावे के लिए जा रहाता हूं दावा चलाता हूं महाचरसवरी कि नावस दावे की तरफ जा रहाता हूं जार नौ लोगों के तीन बाइकों में थे लड़के आये मुझे मेरी गाड़ी से बाहर निकाला मार्पीट मार्पीट जपटा जपटी करने लगें फिर उन्होंने मेरी गाड़ी से मुझको बाहर निकाला एक बंदा उनका गाड़ी में बैठा अब ओर लेकर जब आगे निकल गया तो यह महासयम से बात कर रहे तो उन्होंने कि मेरी आपकी गाड़ी यह यह इतने में बुलट में तो यह थी इस वक्त की रिवा से बड़ी खबर जहां दिन दहाडे आधा दर्जन से अधिक बदमाशों ने धावस अंचालक के साथ लूट की वारदात को अंजाम दिया है यहां बदमाशों ने धावस अंचालक के वर्नाकार सहीट साथ हजार की नगदी वार दस्तावेज लूट कर फरार हो गए हैं